नमस्कार दोस्तों, rocko rj आपका स्वागत है और इस वीडियो में आपसे बात करने वाले हैं यहाँ पे Realme C3 के जून के महीने के नए सॉफ्टवेयर अपडेट के बारे में। यहाँ पर दोस्तों यार फाइनली Realme C3 के अंदर जून के महीने का जो अपडेट है वो रोल आउट होना चालू हो चुका है। अब देखो यार, टेक्निकली तो जुलाई आ चुका है, लेकिन ये जो अपडेट है ना ये कल रात को ही रोल आउट हो गया था। कल रात 11:30 बजे से ये जो अपडेट है ना ये रोल आउट हो रहा है और मैंने Realme C3 users को कहा था कि 30 जून से पहले जो अपडेट है वो रोल आउट होना चालू हो जाएगा, तो वैसा ही सेम टू सेम यार हुआ है। मतलब मुझे ऐसा लग रहा था कि अपडेट नहीं आने वाला है Realme C3 के अंदर। Realme C3 का जो जून अपडेट है वो शायद से स्किप हो जाएगा, मुझे ऐसा लग रहा था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। Realme C3 के अंदर जो जून के महीने का अपडेट है वो फाइनली रोल आउट होना चालू हो चुका है। अब यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं वर्जन के बारे में, तो वर्जन यहाँ पे है A.33। मुझे अभी तक अपडेट नहीं मिला है, मैंने जाकर चेकआउट किया सॉफ्टवेयर अपडेट में, मुझे अभी तक अपडेट नहीं मिला है। और ये जो वीडियो है ना ये मैं रात को ही शूट कर रहा हूँ, तो अभी तक कोई मैनुअल लिंक अवेलेबल नहीं है, मतलब ऑफिशियल सॉफ्टवेयर अपडेट वाले वेबसाइट पे कोई भी मैनुअल लिंक अवेलेबल नहीं है। अब यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं अपडेट लॉग के बारे में, तो सबसे पहले आपको मिलेगा जून के महीने का लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच जो कि यहाँ पे होने वाला है 5 जून 2020 की। साथ में आपको मिलेगा भैया ऑप्टिमाइज्ड के अंदर ऑप्टिमाइज्ड गेम ऑडियो क्वालिटी। इसका मतलब यार PUBG के अंदर जो साउंड ग्लिच वाला प्रॉब्लम आ रहा था या फिर जो लो साउंड वाला इशू आ रहा था उसको यहाँ पे फिक्स कर दिया है। साथ में भैया ऑप्टिमाइज्ड सिस्टम स्टेबिलिटी, अब यहाँ पर दोस्तों यार सिस्टम को थोड़ा सा स्टेबल कर दिया गया है। अब कितना स्टेबल किया गया है वो तो अपडेट के बाद ही पता चलेगा, बस अपडेट मिलने दो या फिर ऑफिशियली अवेलेबल होने दो मैनुअल मतलब सॉफ्टवेयर अपडेट वाले वेबसाइट पे जो लिंक है ना उसको अवेलेबल होने दो, उसके बाद में मैं करूँगा अपडेट को, उसके बाद में जो फुल रिव्यू वीडियो है वो भी लेके आ जाऊँगा। और फाइनली यहाँ पे नीचे देखोगे तो ऑप्टिमाइज्ड लैगिंग इशू, इसका मतलब Realme C3 के अंदर जो लैगिंग इशू आ रहा था उसको भी फिक्स कर दिया है। बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि ब्राइटनेस स्लाइडर बार पे कभी कभी लैग आता था या फिर व्हाट्सएप को क्लोज करने के टाइम पे लैग आता था, तो उस वाली इशू को I think fix कर दिया है। फुल रिव्यू वीडियो लेके आ जाऊंगा, उसके बाद हम डिटेल में बात करेंगे। इसके अलावा दोस्तों बात करते हैं अगले चेंजेस की, तो यहाँ पे काफ़ी सारे बग को फिक्स किया गया है। यहाँ पे आप पढ़ सकते हो नॉन इशूज फिक्स्ड के अंदर fixed the lagging issue when pressing power button to light up screen. इसके अलावा fixed the lagging issue when using fingerprint to unlock. अब यार Realme C3 के अंदर फिंगरप्रिंट तो नहीं है, लेकिन ये जो सेम अपडेट है ना ये Narzo 10A को भी मिलने वाला है और Narzo 10A में फिंगरप्रिंट स्कैनर है। तो ये जो है ना fixed the lagging issue when using fingerprint to unlock, ये Narzo 10A के लिए है। फाइनली नीचे देखोगे तो fix the issue that weather app fail to obtain location और fix the issue that the game center FPS was shown as 0 और finally fix the issue that phone can not be charge in some scenarios. इसका मतलब यार बहुत सारे बग्स थे वेदर ऐप के अंदर, कभी कभी जो लोकेशन है ना वो सही तरीके से डिटेक्ट नहीं होता था, उसको यहाँ पे फिक्स कर दिया है। गेम स्पेस के अंदर एक 0 FPS वाला बग था, उसको भी फिक्स कर दिया है। मान लो कि आप PUBG खेल रहे हो और उस टाइम पे आपने चेक किया भैया डैशबोर्ड के जरिए कि कितना FPS आ रहा है, तो उस टाइम पे 0 FPS आता था, तो उस वाली इशू को यहाँ पे फिक्स कर दिया है। अभी अगर आप गेम खेलने के टाइम पे चेक करोगे डैशबोर्ड के जरिए तो आपको प्रॉपर FPS दिखाई देगा, मतलब गेम स्पेस के अंदर जितने भी बग्स है ना उसको यहाँ पे फिक्स कर दिया है। साथ में यार काफ़ी सारे कमेंट्स भी आए थे कि भैया हमारा फ़ोन जो है ना वो 85% के ऊपर चार्ज ही नहीं हो रहा। किसी किसी यूजर्स के फ़ोन में ऐसे भी दिक्कत आ रहा था कि 99% के ऊपर चार्ज नहीं हो रहा था। तो ये जो इशू था ना इसको भी फिक्स कर दिया है। मतलब अभी अगर आप चार्ज करोगे इस अपडेट को करने के बाद में तो जो चार्ज है ना वो प्रॉपर तरीके से होगा, यहाँ पे कोई डिले वगैरह देखने को नहीं मिलेगा। तो यार ये थे कुछ अपडेट लॉग। अब अपडेट करने के बाद में पता चलेगा कि इसके मतलब इस अपडेट के जरिए और कुछ चेंज हुआ है कि नहीं हुआ है। जैसे कि जो रिसेंटली डिलीटेड वाला ऑप्शन है फाइल मैनेजर के अंदर वो आया है कि नहीं आया है। इसके अलावा जो बोथ साइड जेस्टर्स है वो ट्रांसपेरेंट हुआ है कि नहीं हुआ है। साथ में जो गेम स्पेस का वर्जन है वो 2.0.28 हुआ है कि नहीं हुआ है। तो ऐसे यार बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि हमें पता चलेगा अपडेट को करने के बाद में। तो बस अपडेट करने दो मुझे, उसके बाद में फुल रिव्यू वीडियो लेके आ जाऊंगा। इसके अलावा PUBG test, Antutu benchmark test, जो भी टेस्ट वगैरह मतलब हम करते हैं ना वो सब कुछ करने वाला हूँ। बस अवेलेबल होने दो मैनुअल, मतलब ऑफिशियल वेबसाइट पे अवेलेबल होने दो, उसके बाद में मैं इसको सीधा डाउनलोड करके रिकवरी मोड से फ्लैश करके वीडियो लेके आ जाऊंगा। तो इतना ही दोस्तों इस वीडियो के अंदर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, और अगर मेरे चैनल पर नए आएगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को दबाकर उस ऑल वाले बटन पर भी क्लिक कर देना, क्योंकि मैं यहाँ पर रोजाना ऐसी ही वीडियोस लेके आता रहता हूँ। मिलता है आपसे अगले वीडियो में नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए ऐसे ही बने रहना, हमेशा स्मार्ट रहिए।
Now I gotta say goodbye.